सर्दियों का मौसम हो और नाश्ते या फिर लंच में अगर गोभी के पराठे मिल जाएं तो फिर क्या ही कहना है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गोभी के पराठे की बहुत ही आसान सी रेसिपी। अगर आप पहली बार गोभी का पराठा बना रहे हैं और इसे बनाने में आपको परेशानी आ रही है, अगर गोभी के पराठे फट जा रहे हैं, तो आप इस खास टिप्स को फॉलो कर सकते हैं।
चलिए गोभी पराठे की इस बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इससे मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगी। तो पराठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक फूल गोभी। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। इसके बाद हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने गोभी के ऐसे छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। और अब मैं आपको इसे धोने का तरीका बताती हूँ। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी लिया है। गर्म पानी में हम डालेंगे 1 चम्मच नमक और यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। नमक और हल्दी ऐड करने से क्या होगा कि अगर गोभी में कुछ कीड़े वगैरह हैं तो वो ऊपर आ जाएंगे और गोभी अच्छे से साफ़ हो जाएगी। हल्दी की जगह आप यहाँ पे सफ़ेद सिरका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पानी में हम गोभी को अच्छे से डिप कर देंगे और इसे 5 से 10 मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद हम इसे पानी से छान लेंगे और अब हमें गोभी को कद्दूकस करना है। तो यहाँ पे जो ग्रेटर का मोटा वाला पार्ट होता है उसी से हमें गोभी को ऐसे कद्दूकस कर लेना है। क्योंकि हम गोभी का पराठा बना रहे हैं तो हमें गोभी के चंक्स भी दिखने चाहिए, जिससे गोभी और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे ये सारे गोभी को मैंने कद्दूकस कर लिया है। ये इनमें जो पार्ट बचता है उसे हम निकाल देंगे। तो अब हमें गोभी से सारा मॉइस्चर निकालना है। तो इसके लिए इस गोभी में हम 1 से 1.5 चम्मच नमक डाल देंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके गोभी के पराठे बिल्कुल ना फटे तो आप ये स्टेप ज़रूर फॉलो करें। तो गोभी में हमने नमक मिला दिया है, इसे हम 5 मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। 5 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि गोभी से मॉइस्चर रिलीज हो रहा है। तो इसे हम एक सूती के कपड़े में ऐसे बांध लेंगे और सारा पानी जो है स्क्वीज कर लेंगे। तो बस हमें गोभी का सारा पानी निचोड़ लेना है। इस स्टेप से आपके गोभी के पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। तो गोभी से ये जो पानी निकला है उसे हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम आटा गूंथने में इस्तेमाल करेंगे। तो साथ ही साथ हम आटे का डो लगा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 2 कप गेहूं का आटा लिया है। इसके साथ हमें मैदा वगैरह कुछ भी नहीं मिलाना है। यहाँ पे 1 चम्मच हम चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे और आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। इसके साथ ही हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी से इस पराठे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल पंजाबी गोभी के पराठे वाले टेस्ट आएंगे। तो सबसे पहले मैं ये गोभी का पानी डाल देती हूँ इसमें। इसे हम आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए बिल्कुल सॉफ्ट आटा बना के तैयार करेंगे। तो पराठे की यहाँ पे दूसरी टिप ये है कि आटा आपको बिल्कुल सॉफ्ट लगाना है। अगर आपने आटा हार्ड लगाया तो जब भी आप पराठे बेलेंगे तो पराठे जो है फट जाएंगे। तो यहाँ पे आटे का डो लगा लिया है मैंने। अब हम इसे गीले कपड़े से ढक देंगे और 10 से 15 मिनट तक के लिए इसे सेट होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम अपनी stuffing तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये कद्दूकस की हुई गोभी ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे ये बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी मैंने स्क्वीज़ करके पानी निकाल लिया था। और अब हम इसमें कटी हुई अदरक और हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। और इसके साथ ही हम इसमें कुछ सूखे मसाले डाल लेते हैं। तो 1 चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड करेंगे, 1/4 चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे, 1/4 चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही हम 1/4 चम्मच अजवाइन को ऐसे थोड़ा सा हाथ से रब करते हुए इसमें डाल देंगे और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हमारे गोभी के पराठे की stuffing बिल्कुल तैयार है। और अब आटे को चेक कर लेते हैं। तो ये आटा बिल्कुल सेट हो गया है। अब हम इसे थोड़ा सा हाथ से ऐसे गूँथ लेंगे, थोड़ा सा चिकना कर लेंगे।
तो ये हमारा आटा भी बिल्कुल तैयार है। तब हम चलते हैं paratha बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे ऐसे थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे, उसके बाद हम इसकी लोई बना लेते हैं। तो यहाँ पे आटे को ऐसे थोड़ा सा मसल के चिकना कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे मीडियम साइज़ की लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो जितनी बड़ी हम रोटी की लोई बनाते हैं उससे थोड़ी सी बड़ी हमें लोई बना के तैयार करनी है। तो ये सारी लोइयाँ बन के अब तैयार हो गई हैं। तो आप डायरेक्ट इसके पराठे बना सकते हैं या फिर यहाँ पे थोड़ा सा हम ऐसे ऑयल लगा देंगे और 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इससे जो है पराठे थोड़े से ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। और अब हम पराठे की stuffing कर लेते हैं। तो इसे हम ऐसे थोड़ा सा रोल करेंगे और इसके बाद मैं stuffing का तरीका बताती हूँ आपको। तो इसके किनारों को दबाते हुए हमें इसे एक कटोरी का शेप देना है इस तरीके से। तो ये हमारा stuffing करने का ट्रेडिशनल तरीका है और इसमें हम stuffing डाल देंगे। तो इसमें लगभग 3 बड़े चम्मच stuffing डाली है मैंने, क्योंकि पराठों में जब तक stuffing अच्छी नहीं होती तब तक पराठे अच्छे नहीं लगते हैं। तो हमें बिल्कुल भर भर के stuffing डालनी है। तो इस तरीके से किनारे से दबाते हुए हमें इसे अच्छे से बंद करना है इस तरीके से। तो हाथों को दबाते हुए आप इसके ऊपर के साइड को ऐसे बंद कर दें। अच्छे से बंद करने के बाद हमें ऊपर से थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करके इसे हाथ से ऐसे थोड़ा सा स्प्रेड कर लेना है ताकि stuffing सारे जो लोई में अच्छे से फैल जाए। उसके बाद हम इसे ऐसे थोड़ा सा रोल कर लेंगे। तो हल्के हाथों से आप दबाते हुए इसे रोल कर लें। तो रोल करते हुए जब तक थोड़ी सी stuffing दिखने ना लग जाए तब तक हमें इसे रोल करना है। तो ये देखिए हल्की हल्की सी गोभी दिखने लगी है। तो हमारा ये paratha जो है रोल होके तैयार हो गया है। ऐसे ही हम बाकी के पराठे भी रोल करके तैयार कर लेंगे। तब हम इसे सेक लेते हैं। तो हम इसे डालेंगे एक पैन में, पैन या फिर तवे किसी पे भी आप सेक सकते हैं। तो एक साइड से जब ये थोड़ी सी सिक जाए तब हम इसे पलट देंगे। पलटने के बाद अब दूसरे साइड में इस पे घी, बटर या फिर तेल कुछ भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस पे थोड़ा सा घी लगा रही हूँ। घी को अच्छे से लगाने के बाद हम इसे पलट देंगे। तो दोनों साइड से हमें अच्छे से इस पे घी लगाना है। तो घी लगा के अच्छे से हमें इसे दोनों साइड से पलट पलट के सेकना है। तो इस पराठे को मैं मीडियम फ्लेम पे ऐसे सेक रही हूँ क्योंकि थोड़ा पेशेंस हमें रखना पड़ेगा क्योंकि गोभी भी अंदर सेक जानी चाहिए। वैसे गोभी को हमने थोड़ा सा गर्म पानी में भी डाला था तो ऐसे ही गोभी थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई थी। तो ये एक paratha हमारा बनके तैयार हो गया है। बाकी के पराठों को भी हम ऐसे ही सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कितने सॉफ्ट सॉफ्ट गोभी के पराठे हमारे बनके तैयार हो गए हैं। आप इसे देख सकते हैं अंदर से stuffing कितनी भरी हुई है, ऊपर से हमारा paratha बिल्कुल सॉफ्ट है। तो जब आप इसकी प्लेटिंग करें तो इसे गार्निश करें थोड़े से बटर, प्याज और हरी मिर्च के साथ। और साथ ही हम इसे सर्व करेंगे यहाँ पे दही के रायता, हरी चटनी और आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा अचार भी ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपको भी गोभी के पराठे बनाने में परेशानी आती है कि पराठे फट जाते हैं तो आप इस आसान तरीके से गोभी के पराठे को बना के तैयार कर सकते हैं। ये paratha आपको बहुत ही पसंद आएगा।
और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।